Okay friends, let us start. हमारा एक बड़ा वाला चैप्टर हो गया है, वेटेज वाइज काफी सारी उसमें चीजें थी। अभी बोलिए नेक्स्ट चैप्टर हम लोग कौन सा करते हैं? फर्स्ट वाला। फर्स्ट वाला भी अच्छा है, फर्स्ट वाला कर लेते हैं और Probability कर लेते हैं, ठीक है। अभी ब्रेक की तब ब्रेक तक के फर्स्ट वाला और Probability, पहले कौन सा करना है? फर्स्ट वाला, ठीक है, आ जाओ। फर्स्ट वाला एक काम करते हैं, Probability की इमीडिएटली बात कर लेते हैं। अभी अभी ये वाला करते हैं, उसके बाद फर्स्ट वाला, फिर ब्रेक लेंगे अपन, ठीक है। मतलब अब ब्रेक अपन अंदाज से अभी अपना ब्रेक आएगा पौने दो, दो बजे के करीब। ओके, सो Probability खोल लेंगे अपन, चैप्टर नंबर फाइव, पेज नंबर ढूंढ लो। अब Probability में आपको थियरी वाले क्वेश्चंस तो वैसे कम ही आने वाले हैं, मतलब बहुत ज्यादा नहीं आएँगे, मेनली प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएँगे। So we will focus on that part. You should know certain formulae. Probability में एक यूनिवर्सल फॉर्मूला था, Probability of A union B is equal to P of A plus P of B minus P of A intersection. समझते हैं? ए यूनियन बी मतलब ए और बी, ए इंटरसेक्शन बी मतलब ए एंड बी। और की Probability ज्यादा रहेगी कि एंड की ज्यादा रहेगी? और की, क्योंकि एंड में दोनों कंडीशन आ जाती है, बराबर है। एंड के अंदर में both conditions have to be satisfied, तो Probability reduces. So now we will be doing, doing this part. इसके कितने क्वेश्चन है? ओनली 56 क्वेश्चंस। अभी तो अपन इससे ज्यादा कंप्लीट करके आए हैं, तो अपने पास तो दो-दो घंटे के और तीन स्लॉट बचे हैं, हो जाता आराम से। हाँ बेटा, पेज नंबर 5.6, इसका एक ही तरीका है, क्वेश्चन स्टार्ट कर देते सीधा। अब यहां पर most of the question will involve calculation, तो यहां पे हम लोग अभी स्किप नहीं करेंगे, स्टार्टिंग से पूरे करते जाएँगे। If two letters are taken at random from the word home, what is the probability that none of the letters would be vowels? तो this is the question based on what? Based on combination, क्योंकि हम लोग सिलेक्शंस कर रहे हैं। तो होम ये वर्ड है, इसमें से दो लेटर सिलेक्ट कर रहे हैं, तो in how many ways can we select two out of four? Four C two, total ways is six, four C two मतलब सिक्स। अब इसमें से none of them should be vowels, मतलब both letter should be non vowels, consonants मतलब एच एंड एम। तो ऐसा कितना तरीका है? एक ही तरीका है, सिलेक्शन कर रहे हैं हम लोग, सीक्वेंस का इंपॉर्टेंस नहीं है, तो वन बाय सिक्स एक ही तरीका है by which you can select both letter as non vowel.
समझे क्या? यस, जो लोग अभी लेट आ रहे हैं पेज नंबर 5.6 खोल लो, शुरू हो जाओ। Then a bag probability of not selecting a 1 rupee coin बोला है। Probability of not selecting a 1 rupee coin. Bag contains 15 1 rupee coin, 25 2 rupee coin and 10 5 rupee coins. Coin is selected at random, not selecting a 1 rupee coin. मतलब ये सिलेक्ट नहीं करना है, ये दोनों चलता है। So 35 upon total 15, answer is 0.7. I hope you remember probability of A complement is equal to 1 minus probability of A. याद है क्या? A complement A bar A dash, मतलब कि A के नहीं होने के chances is 1 minus probability of A. Then chance of getting 7 और 11 in a throw of 2 dice, या तो 7 मिल जाए या तो 11 मिल जाए। अब 7 6 तरीकों से आ जाता है, 7 6 तरीकों से आ जाता है और 11 दो तरीकों से आता है। ऐसा कैसे बता सकते हैं फटाफट? तो 7 के लिए मैंने क्या सोचा, पहले डाइस में ऐसा कौन सा कौन सा नंबर आ सकता है कि टोटल 7 बने, पूरे 6 नंबर अलाउड है, है ना? तो 1 6 2, 2 5 3 4 एटसेट्रा। तो ऐसे 6 पॉसिबिलिटीज हैं जिसमें 7 आ जाएगा। और 11 के लिए पहले डाइस में सिर्फ 5 आएगा या तो फिर 6 आएगा, दो ही तरीके हैं आउट ऑफ टोटल 36 वेज। तो 6 प्लस 2 अपॉन 36, तो कितना आ जाएगा 8 बाय 36, बोले तो 2 बाय 9। नहीं समझे ना? Okay, if a coin is tossed 5 times then the probability of getting tail and head occurs alternatively, मतलब कि tail head tail head tail, या तो फिर head tail head tail head. ऐसा नहीं बोला है कि पहले टेल ही चाहिए, दोनों अलाउड है। तो इसकी Probability यहां पर क्या होता है, ये इंडिपेंडेंट इवेंट्स है। पहली बार में टेल आया तो दूसरी बार में हेड के चांसेस फिर भी कितने, 1/2 ही है। तो ये हो जाएगा one by two, one by two raise to five पहले वाले का, और दूसरे वाले का क्या रहेगा सेम 1/2 रेस टू 5। इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा। समझ रहे क्या कैसे लिखा मैंने? मतलब ये हो जाएगा 1/32 प्लस 1/32, बोले तो 2/32 टोटल। मतलब आंसर क्या हो गया 1/16। पीछे भी बी दिया है क्या, चेक कर लो 4 का 1/16। इसका मतलब we are not bothering about the first throw. First throw में टेल भी आ सकता है, हेड्स भी आ सकता है। उधर टीवी स्क्रीन चालू है? Yes, okay.
Sir what would be the ratio between S D, M D, Q D? It was a P Y Q. ये भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, कि चैप्टर के बाद बताता हूँ, पेंडिंग रखना Mihir. Then when three dice are rolled simultaneously, probability of the number on one dice being greater than the sum of the number on the other two dice. पहली बात तो थ्री डाइस जब रोल करते हैं तब total ways in which it can be done is 216, 6 into 6 into 6। तो डिनोमिनेटर 216 तो ठीक है। Now we need to understand the number of ways in which number of, uh, total of one dice is more than the total of the other two. अब ये ऐसा किया नहीं अपन ने, लेकिन क्यों नहीं कर सकते हैं? देखिए, अगर मान लो, आ, पहला डाइस का टोटल आपको ज्यादा चाहिए, ओके, दूसरा भी ज्यादा रह सकता है, तीसरा भी ज्यादा रह सकता है दूसरे दो से। तो देखो अगर 1 1 1 रहा तो फिर इसमें है क्या ऐसा? नहीं, total of 1 is not more than total of the other two, तो ये तो काम का नहीं है। Then 1 1 2 1 1 3 ये सब काम के नहीं है, मतलब अगर पहले डाइस को आपको ज्यादा चाहिए तो बराबर है, लेकिन तो 1 के आगे तो मतलब पहला डाइस अगर 1 रहा तो it can in any case not be more than the total of the other two. Can it be? No, at least 2 तो लगेगा ना भाई। इनफैक्ट 2 रहा तो भी नहीं, क्योंकि दूसरे दोनों का 1 1 रहा तो भी इक्वल रहेगा। मतलब पहले डाइस में 3 आ गया तो पॉसिबल है कि दूसरे दोनों डाइस में 1 और 1 आएगा, तो मैं बोलूंगा 3 is greater than 1 plus 1। ये एक तरीका हुआ। अब ये 3 1 1 की जोड़ी कितने तरीकों से आ सकती है? In how many ways? 3 1 1, 1 3 1, 1 1 3, ऐसा पूछ रहा हूं, समझ रहे क्या? 3 वेज, तीन तरीकों से आ जाएगी ना। The number 3 can take either the first dice, I can take the position on first और सेकंड और third, got it. Then 3 1 1, अब 3 1 2 पॉसिबल है क्या? Is it satisfying the condition? No. 3 के साथ में इतना ही हुआ। फिर 4 के साथ गिनो, 4 के साथ में 1 प्लस 1 भी रहेगा, 4 के साथ में 1 प्लस 2 भी रहेगा, और 4 के साथ 1 प्लस 3 नहीं रहेगा, वो इक्वल हो जाएगा। 4 2 प्लस 1 इसी में कवर्ड है, है ना, और 2 प्लस 2 रह नहीं सकता, तो सिर्फ यही दो है। अब 4 1 1 कितने तरीके से हो सकता है? 3 वेज। लेकिन 4 1 2 कितने तरीके से हो सकता है? 6 वेज, क्योंकि यहां पर तीनों अलग-अलग नंबर्स हैं। 4 1 2 can be represented in 6 ways. 4 1 2, 4 2 1, 2 1 4, 2 4 1, 1 2 4, 1 4 2। तो these are 6 ways. समझ रहे हैं क्या कुछ? Then 5 चाहिए आपको। अब 5 के दूसरे जो दो नंबर हैं, दूसरे जो दो नंबर हैं उसका टोटल हमको क्या चाहिए? 5 से कम। तो it can be 1 plus 1, हाँ, it can be 1 plus 2। अब इसमें 2 प्लस 1 भी कवर हो गया है। It can be 1 plus 3, but it can not be 1 plus 4।
Also can it be 2 plus 1 cover हो गया ऑलरेडी, 2 प्लस 2 यस, 2 प्लस 3 नहीं, इतनी। अब ये कितने तरीकों से हो सकता है वो गिनो। 5 1 1 3 वेज, 5 1 2 6 वेज, 5 1 3 6 वेज, 5 2 2 3 वेज। आपको ये समझना है, यहां पर ये एक तरीका है। देन 6 आ रहा है, उसमें आपको क्या क्या लगेगा, 6 1 1 है ना, देन 6 1 2, फिर 6 1 3, 6 1 4, 6 1 5 में इक्वल हो जाएगा। और फिर 6 के आगे और भी आएंगे, 6 2 1 ऑलरेडी काउंट हो गया है, 6 2 2, 6 2 3 ये भी काउंट होगा, जिसमें 2 और 3 का टोटल 6 से कम है। उसके बाद में 6 2 के आगे 4 लगाने का गलत हो जाएगा। फिर 6 3 के साथ में 6 3 1 ऑलरेडी काउंट हो गया है, 6 3 2 ऑलरेडी काउंट हो गया है, 6 3 3 इक्वल हो जाता है, तो नहीं बन रहा है। वैसे 6 4 के साथ में 6 4 1 पॉसिबल था, काउंट हो गया है, 6 4 2 पॉसिबल नहीं है, 6 5 के साथ में भी पॉसिबल नहीं है। दैट्स इट। तो अब ये बता दो ये कितने तरीके हो सकता है, 3 6 6 6 6 2 2 3 और 6 2 3 6। अब ये जो हम लोग ने नंबर ऑफ वेज लिखा, इसको हमको एडअप करना पड़ेगा, नंबर ऑफ वेज को हमको एडअप करना पड़ेगा, तो that will be the answer. 60 आ रहे, तो लेंदी है, मतलब इसमें आपको पूरे केसेस लिखना पड़ा, तब जाकर के पता चला कि sum of 2 is less than the number on the other, on the third one, तो ये लेंदी है। There are 60 ways in which it can be done. तो ऑब्वियसली ऐसा दिख रहा है, करना शुरू किया, अरे तो लंबा जाएगा, तो छोड़ दिया अभी के लिए, बाद में देखते बैठेंगे। Okay, then question number 6, a person speaks the truth 3 out of 4 times. If he throws a die and says that the number 6 appears, number 6 आया कि नहीं आया या नहीं है, उसने बोला कि 6 आया। What is the probability that it is actually 6? अगर वो हमेशा ही सच बोलता था और उसने बोला कि 6 आया तो आया, लेकिन वो हमेशा सच नहीं बोलता ना, प्रॉब्लम ये है। तो ऐसे केस में we should understand what is the sample space. देखो उसने बोला कि 6 आया एंड इट इज 6, हमको ये चाहिए ना। लेकिन दूसरा क्या हो सकता है, उसने बोला कि 6 आया but it is actually not 6, it is actually not 6। तो ये दो में से हो सकता है he says that it is not 6 and it is not 6। ये जो नीचे के मैं लिख रहा हूं ये केसेस का अपने को काम नहीं है वैसे। He says that it is not 6 but it is 6।
ये चार टाइप के कॉम्बिनेशन बैठते हैं। उसने बोला सिक्स आया और सिक्स आया ही है सही में, तो ऐसे केस में क्या होगा, उसने बोला है कि सिक्स आया है, ये तो गिवन है। अब आ, अगर सिक्स आया है और उसने बोला है कि सिक्स आया, मतलब वो सच बोल रहा है, तो इन that case वो सच बोलने के चांसेस क्या थे उसके, three by four, and independently six आने के चांसेस कितने थे, वन बाय सिक्स। उसके बोलने से फर्क पड़ रहा है क्या सिक्स आने पे? नहीं, उसने क्या बोला उससे थोड़ी ना नंबर चेंज हो जाएगा, तो that is independent. But if he says it is six and it is a six, तो उसकी पॉसिबिलिटी हो गई कितनी, three by twenty four, one by eight. लेकिन अब यहां पर क्वेश्चन ये नहीं है three by twenty four, in fact है ऑप्शन में है वन बाय एट, बट then ऐसा नहीं, यहां पर उसने बोला है कि सिक्स आया है, तो हमको देखना पड़ेगा ये, ये हमारी सैंपल स्पेस बनेगी। अगर हम थ्री बाय ट्वेंटी फोर बोल रहे हैं तो हम पूरी सैंपल स्पेस में से बात कर रहे हैं। यहां पर हमको गिवन है कि उसने बोला है कि सिक्स आया है, तो हमको ये दूसरे सिनेरियो का वैल्यू निकालना पड़ेगा और ये दो में से इसका चांस कितना है ये निकालना पड़ेगा। दूसरे सिनेरियो का वैल्यू क्या है, उसने बोला है कि सिक्स आया है लेकिन सिक्स नहीं आया है। उसने बोला है कि सिक्स आया है और सिक्स नहीं आया, मतलब वो क्या बोल रहा है, झूठ बोल रहा है। तो उसके झूठ बोलने के चांस कितने थे, वन बाय फोर, और सिक्स नहीं आने के चांस कितने थे, फाइव बाय सिक्स। तो, तो देयरफॉर इसका Probability क्या हो गया, five by twenty four. Now this is our sample space, यहां पर this is our sample space. इसके अंदर में, इसके अंदर में मतलब वो बोल रहा है कि सिक्स आया है, तो वन थर्ड चांस है कि वो बोल रहा है, eight by twenty four chance है कि वो बोल रहा है। एट बाय ट्वेंटी फोर में से three by twenty four time six आ रहा है and five by twenty four time six नहीं आ रहा है। तो इसके अंदर में आंसर क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन एट। आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर हो जाएगा three by twenty four upon three by twenty four plus five by twenty four. वो सैंपल स्पेस में से अपना इवेंट सेटिस्फाई एक केस में हो रहा है, तो answer will become three by twenty four upon eight by twenty four. So answer will be three by eight. अब इसमें दूसरे दोनों मैंने सिर्फ आपके समझने के लिए लिखा, अब उसको भी कंप्लीट कर सकते हो। क्वेश्चन का आंसर तो आ गया अपना, it should be three by eight. देख लो पीछे क्या है, ए है कि बी है, सिक्स का ए ही है, यस। तो three by eight, if it, if he says that it is a six, then the probability that it is actually a six is three by eight and not three by twenty four. क्योंकि देखो उसने नहीं बोला तब भी तो सिक्स आ सकता है, नहीं बोला तब भी सिक्स नहीं आ सकता है। तो ये पूरा कंप्लीट करेंगे तो हमको नॉर्मल सैंपल स्पेस मिलेगी। जैसे उसने नहीं बोला सिक्स आया और सिक्स नहीं आया, मतलब वो सच बोल रहा है, मतलब वो सच बोल रहा है।
और 6 नहीं आने के चांसेस क्या है? फाइव बाय सिक्स, तो फिफ्टीन बाय ट्वेंटी फोर। बोला है कि 6 नहीं आया लेकिन 6 आया है, 6 आने के चांस वन बाय सिक्स है और वो झूठ बोल रहा है उसके चांस वन बाय फोर है, तो ये कितना हो जाएगा? वन बाय ट्वेंटी फोर। इसका टोटल एक्चुअली 1 आता है, बट हमारे लिए गिवन Data क्या है उसके अंदर में हमको बात करना है। कंडीशनल Probability में हमने क्या पढ़ा कि given that something has happened, अब उसकी Probability बताओ। जैसे डाइस थ्रो किया, given that, given that an even number has occurred, now tell the Probability that वो नंबर 3 से बड़ा नहीं है। गिवन दैट इवन नंबर आ चुका है तो मतलब नंबर 2, 4 या 6 में से आया होगा, तो 3 से बड़ा नहीं, एक ही चाहिए उसमें से, तो वन बाय थ्री। क्योंकि गिवन दैट जैसे ही हो गया तो हमारा सैंपल स्पेस कम हो जाता है। जैसे ही बोला he says that it is a 6, तो फिर सैंपल स्पेस हमारा उतना ही बन गया, that it is a 6। Got it? Then P of A union B is 0.7, P of A is 0.4, P of B is 0.3. Then A and B are mutually exclusive, correct? क्योंकि P of A plus P of B is directly equal to P of A union B. मतलब probability of A intersection B is equal to 0. Mutually exclusive का यही फॉर्मूला होता है that probability of intersection will be 0. अच्छा, इंडिपेंडेंट इवेंट का मेन फॉर्मूला क्या है? Probability of A intersection B is equal to P of A into P of B. Independent events का मेन फॉर्मूला है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव में होता है P of A intersection B 0, और कलेक्टिवली एग्जॉस्टिव में क्या होता है? Collectively exhaustive P of A union B is equal to 1. Combine करके वो पूरी सैंपल स्पेस को कवर कर रहे हैं। Then if one of the two events must occur and chance of first event is 2 by 3 of the other, then the odds in favor of the other event. ध्यान से देखो, odds वाला पूछा है। P of A is 2/3 of P of B, मतलब दो में से एक होगा ही होगा। मतलब कि इवेंट होने के चांस इवेंट नहीं होने के चांस से ये दूसरे इवेंट के टू बाय थ्री है। And also P of A plus P of B is equal to 1, क्योंकि one of the two events must occur बोला है। तो इसको आप अगर पुट करोगे तो आपको अदर इवेंट की Probability मिल जाएगी। Can I write this in this formula, P of A plus P of B is equal to 1, one of the two events must occur बोला है, देयरफॉर इनका जो ये कंबाइंड है, बताइए क्या होगा? P ऑफ A की जगह मैं लिख देता हूं 2/3 of P of B plus P of B is equal to 1। Therefore क्या बन गया बेटा?
Uh, 2 plus 3 5, 5 by 3 into P of B is equal to 1. Therefore probability of B क्या हो गया? 3 बाय 5. ये तो ऑप्शन में ही नहीं है, क्योंकि आपको क्या पूछा है? ऑड्स पूछा है। Probability B की 3 बाय 5 है, अदर इवेंट बी है, तो ऑड्स इन फेवर क्या हो जाता है? 3 is to 2। ना ऑड्स की भाषा कैसे वर्क करती है? अगर Probability 3 बाय 5 है, मतलब कि टोटल 5 है, उसमें से सक्सेस 3 बार मिल रहे हैं। एंड जब ऑड्स इन फेवर बोला तो वहां वो बोल रहे हैं सक्सेस इज टू फेलियर का रेशियो। टोटल 5 में से 3 सक्सेस हैं, मतलब कितने फेलियर है? 2 फेलियर, तो 3 is to 2। Answer will be option D. समझे क्या? यहां पर हमने क्या माना कि both these events are mutually exclusive, क्योंकि one of the two events must occur लिखा है, एटलीस्ट वन नहीं लिखा है। Okay, exactly one of the two must occur, मतलब अगर ए होगा तो बी नहीं होगा, ए, ए नहीं होगा तो ही तो बी पक्का होगा। Did you understand? हाँ, बी इज टू ए का रेशियो, हाँ सीधा भी कर सकते, करेक्ट, क्योंकि बी इज टू ए का ratio 3 time Probability of, इसको यहां पर कर लो, बी अपॉन ए, ये क्या हो जाएगा 3 अपॉन 2, करेक्ट, क्योंकि दो में से एक इवेंट हो रहा है, अपने को बी का फेवरेबल इवेंट चाहिए, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, Probability of B happening upon Probability of B not happening, यही तो चाहिए अपने को। एंड बी नॉट हैपनिंग क्या है, बी नॉट हैपनिंग ए है, तो बी इज टू ए का रेशियो आप बिल्कुल सीधा निकाल सकते हो, it will become 3 by 2, है ना, इसको अगर सॉल्व करोगे तो correct. Then variance of a random variable is 23. Now it is an extension of already, uh, what you have studied, the property of the variance. Okay, क्या लिखा है? हाँ, अगेंस्ट में फेलियर इज टू सक्सेस रहेगा धीरज, और ऑड्स इन फेवर में सक्सेस इज टू फेलियर रहेगा, सिंपल। देन अब वेरिएंस आपको पूछा है टू एक्स प्लस टेन का, तो वेरिएंस में क्या होता है बेटा, 2 स्क्वायर से होगा। If y equal to two x plus ten, then variance of y will be 2 square into variance of x, मतलब 4 into 23, ऑप्शन डी 92। समझ रहे क्या? वेरिएंस में स्क्वायर से फर्क पड़ता है, Standard Deviation रहता था तो सिर्फ आप मल्टीप्लाई करते थे। Probability density function is greater than और इक्वल टू 0। Probability density function उसमें क्या करते हैं हम लोग, देखो Probability mass function and Probability density function, दो फंक्शन है। Probability मास फंक्शन में हम लोग क्या देखते हैं, डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन का, तो वहां पर क्या होता है, the, the Probability can be equal to 0 और मोर देन 0, अलग अलग वैल्यूज की। और Probability डेंसिटी फंक्शन मतलब हम लोग कंटिन्यूस वेरिएबल के लिए लगाते हैं, तो उसमें क्या रहेगा, between any two points the Probability can be 0 और Probability can be greater than 0, it can be 0 also. Okay, देन बताइए P of A, P of B, P of A intersection B, एकदम यूनिवर्सल फॉर्मूला पे बेस्ड है, नॉर्मल ए यूनियन बी पूछा है तो P of A plus P of B minus P of A intersection B, बताइए कितना आ रहे हैं? सेवन बाय ट्वेल्व है ना, six plus four minus three, seven by twelve. ये यूनिवर्सल फॉर्मूला था। Two different dice are thrown simultaneously, then the probability that the sum of two numbers appearing on the top of dice is 9 is sum of the two numbers is 9. बहुत सिंपल है। कितने तरीके 9 लाने के? चार तरीके हैं। पहले डाइस में क्या क्या आ जाए तो टोटल 9 आ सकता है? 3 4 5 6। पहले डाइस में 1 या 2 आ जाए तो टोटल 9 नहीं आ सकता है। 3 के साथ फिर 6 की जोड़ी बनती है, 4 के साथ 5 की, तो ऐसा चार तरीके 36 में से, तो 4 बाय 36 बोले तो 1 by 9। Then P of A union B है, ए यूनियन बी दिया है, P of A intersection B दिया है, 0.8 और 0.3। Probability of A complement plus probability of B complement पूछा है। कैसे किया? A complement plus B complement अलग अलग, क्या करोगे बोलो? ये देखिए probability of A union B, De Morgan's law क्या बोलता है? डी मॉर्गन्स लॉ क्या बोलता है? ए यूनियन बी क्या होगा? ए यूनियन बी के बाहर की एरिया ये कौन सी होगी? ये होगी A complement intersection B complement. दोनों इवेंट नहीं होने के चांस कितने हैं? 0.2। ओके, और आपको क्या पूछा है? A complement plus B complement, ठीक है, हाँ, तो आपको A complement plus B complement पूछा है। देखो Probability ऑफ ए, अपन एक काम करते हैं यूनिवर्सल फॉर्मूला में डाल देते हैं। P of A union B is P of A plus P of B minus P of A intersection B. इससे आपको क्या मिलता है बताइए? 0.8 इज इक्वल टू ये दोनों का टोटल माइनस 0.3, बराबर। Therefore P of A plus P of B कितना हो गया? हाँ बेटा 1.1, ये उधर ऐड होगा ना जाके 1.1। अब ये किधर काम में आएगा हमको? P of A plus P of B, हम लोग अभी दूसरा फॉर्मूला यूज करते हैं, probability of A intersection B whole complement, मतलब ए एंड बी दोनों, दोनों हो रहे हैं ऐसा नहीं है, ठीक है। ए इंटरसेक्शन मतलब दोनों में से एक हो सकता है, is equal to what? Is equal to 1 minus probability of A union B, A complement union B complement.
आपको वो याद है कि Probability of at least one is equal to one minus Probability of none. तो Probability of at least one क्या होता है? A union B is one minus Probability of none, A complement intersection B complement. अब इसके मदद से आपको ना ये वाला वैल्यू मिल जाएगा, A complement intersection B complement. A union B क्या है बेटा? Point eight is equal to one minus this, तो ये वैल्यू क्या हो गई? पॉइंट टू। तो मुझे और एक वैल्यू क्या मिल गई? A complement intersection B complement is equal to point two. Okay, अब Probability of A complement intersection B complement ये भी मिल गया है, Probability of A intersection B ये भी मिल गया है। इसमें अपने को क्या क्या चाहिए? A complement plus B complement. अब सीधा सीधा ऐसा करो, Probability of A complement union B complement is equal to what? P of A complement plus P of B complement minus P of A complement intersection B complement. See, let A complement be C and B complement be D. तो ये फॉर्मूला यूनिवर्सल फॉर्मूला ही है। ए की जगह मैंने क्या लिख दिया? ए कॉम्प्लीमेंट, और बी की जगह बी कॉम्प्लीमेंट। तो ये C union D, C plus D minus C intersection D. अब इसमें से हम लोग ने ये वाला पार्ट निकाल के रखा है। ये वाला पार्ट क्या निकाल लिया हमने? पॉइंट टू। ये वाला पार्ट हमने कैसे निकाल लिया था? Point two, one minus at least one. A complement intersection B complement ये क्या था? Probability that none of them happens. Probability of at least one कितना था? पॉइंट एट। तो Probability ऑफ नन कितना हो गया? पॉइंट टू। अब ये हमको कैलकुलेट करना है। ये मिल गया तो काम बन जाएगा। ये कैसे मिल जाएगा? इसकी मदद से। ये कैसे मिल जाएगा? इसकी मदद से। ये उसका कॉम्प्लीमेंट्री रहेगा। Probability of both is equal to one minus Probability that at least one is not happening. तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी? पॉइंट सेवन। तो point seven is equal to P of A complement plus P of B complement minus point two. तो P of A complement plus B complement कितना आ गया? पॉइंट नाइन। Option C. डायग्राम से भी कर सकते हो, है ना, वेन डायग्राम बना करके आपको उसकी मदद से निकालना होगा, है ना। इसमें आपको पूछा क्या है ये समझना है मेन तो, कि ए नहीं हो रहा है पूरी ए के बाहर के एरिया प्लस बी के बाहर के एरिया। तो ए के बाहर की एरिया कौन सी है बेटा? ये पूरी, है ना, ये पूरी एरिया को एक बार ऐड करना है। और बी के बाहर की पूरी एरिया, बी के बाहर की पूरी एरिया में क्या क्या आ जाता है? ये पूरा आ जाता है, हाँ, कौन सा एरिया डबल काउंट हो रहा है? बाहर का। दोनों नहीं हो रहे वो वाली एरिया डबल काउंट हो रही है। ओनली ए की एरिया एक बार काउंट हो रही है, ओनली बी की एरिया एक बार काउंट हो रही है। तो डायग्राम से आपको जमता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। सो ए यूनियन बी आपको दिया था पॉइंट एट, मतलब कि दोनों में से एक, अच्छा इंटरसेक्शन बीच की वैल्यू कितनी दी है? पॉइंट थ्री, बीच की वैल्यू पॉइंट थ्री, ठीक है। तो आपको बाहर की एरिया एक बार तो मिल गई, कितनी आ गई? पॉइंट सेवन, इसके बाहर की एरिया। आपको एकदम बाहर की एरिया और एक बार ऐड करना है, एकदम बाहर की एरिया, ये जो एकदम बाहर की एरिया डबल बार ऐड करना है, कितना हो जाएगा वो? ये देखो पॉइंट टू, ये अपन ने निकाला था, A complement intersection B complement. एकदम बाहर की एरिया कैसे पता चलती है? ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, ए यूनियन बी के बाहर की एरिया वो पॉइंट टू थी, तो वैसे भी निकाल सकते हो। पॉइंट थ्री के बाहर की एरिया एक बार गिना तो पॉइंट सेवन आ रहा है, और ए यूनियन बी के बाहर की एरिया एक और बार गिनना पड़ेगा तो वो पॉइंट टू आ रहा है। पॉइंट सेवन प्लस पॉइंट टू वैसे भी आता है। सो, ये क्वेश्चन में आपको मतलब जो पूछा है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, इसलिए बेटर है कि अगर आपको फॉर्मूले पे ग्रिप है तो फॉर्मूले से ही करो, ठीक है। अगर आपको डायग्राम समझता है तो उससे करो, लेकिन फॉर्मूले की मदद से मैं आपको शॉर्ट में लिख दूं अगर इसका आंसर, तो स्टेप बाय स्टेप क्या करोगे? सबसे पहले आप क्या निकालोगे? A complement intersection B complement. वो जो मेन फॉर्मूला था अपना, probability of at least one is equal to one minus probability of none. इसमें आपको क्या पता है बेटा? Probability of at least one पता है, is equal to one minus probability of none. तो ये क्या हो जाएगा? पॉइंट टू। ये एक चीज पता चल गई अपने को। देन और अपन क्या पता कर सकते हैं? ये वाले का कॉम्प्लीमेंट्री, मतलब कि probability that both are happening, probability that both are happening is equal to one minus probability that at least one is not happening. ये भी डी मॉर्गन का दूसरा लॉ था। Probability that both are happening मतलब अंदर की area is one minus at least one is not happening. तो ये इससे हमको ये वाला पार्ट मिल जाएगा। तो ये कितना दिया था अपने को? Point three, both are happening, point three था, one minus probability of A complement union B complement. तो व्हाट इज दिस? पॉइंट सेवन। अब ये दोनों वैल्यूज पता है। Now this can be, we can put it in the universal formula. Universal formula क्या होता है? नॉर्मली सी यूनियन डी में लिखो, C union D is equal to probability of C plus probability of D minus probability of C intersection D.
आ रहा है क्या ऐसा? Probability of C plus probability of D minus probability of C intersection D. अब इसमें C की जगह मैं क्या लिखूंगा? A कॉम्प्लीमेंट, और D की जगह मैं लिखूंगा B कॉम्प्लीमेंट। तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा A complement union B complement is equal to probability of A complement plus probability of B complement minus probability of A complement intersection B complement. ऐसा समझा क्या? अब बताइए इसमें जी, इसमें आपको जो ये वाला एक्सप्रेशन है यही पता करने का है, बाकी ये दोनों तो पता चल गया है साइड में, तो वैल्यूज को पुट कर दो। What is A complement union B complement? 0.7। What is A complement plus, ये तो पता करने का है, लिख लो माइनस पॉइंट टू, तो इसकी वैल्यू आ गई। Therefore probability of A complement plus probability of B complement हो गया 0.9। तो ये हमको ऐसे पता चला। तो जो दोनों वैल्यूज दी थी उससे उसका अपोजिट वाला वैल्यू मिल गया, और वो अपोजिट वाले में हमने यूनिवर्सल फॉर्मूला डाला तो हमको ये वाला मिसिंग वैल्यू मिल गया, which was A complement plus B complement. Now A complement plus B complement आप, आप और एक तरीके से कर सकते हो, मतलब और एक तरीका जो शायद आपको समझ में आएगा, दोनों की रेगुलर वैल्यू निकाल लो, probability of A plus probability of B, regular value निकाल लो। कैसे निकालोगे? आपके पास ये दो वैल्यूज अवेलेबल है, कौन सी? ये दोनों अवेलेबल थी ना, मैं आपको ऑल्टरनेट बता रहा हूं। तो आपका जो यूनिवर्सल फॉर्मूला है क्या है? रेगुलर वाला formula, P of A union B is P of A plus P of B minus P of A intersection B, ठीक है। अब इसमें बेटा A यूनियन B की वैल्यू कितनी है बोलो? 0.8। P of A इसको मैं लिख दूं 1 minus P of A complement, समझे? P of B 1 minus P of B complement, यही पे लिख रहा हूं। और P of A intersection B तो पता ही है ना, माइनस पॉइंट थ्री, ऐसा। इसको, इसको अब इधर भेजो तो क्या बन गया? 1.1 is equal to 2 minus P of A complement minus P of B complement. इसको सॉल्व करो, फास्ट हो गया, A complement plus B complement is equal to 2 minus 1.1, 0.9। ये समझा क्या? ये तो और भी अच्छा हो गया, ये तो डायरेक्ट हो गया, ये तो नॉर्मल फॉर्मूला है अपना। ए की जगह 1 माइनस ए कॉम्प्लीमेंट लिख दिया, बी की जगह 1 माइनस बी कॉम्प्लीमेंट लिख दिया, ये दोनों वैल्यूज तो दिया ही था, तो डी मॉर्गन लॉ गया तेल लेने, उसका काम ही नहीं पड़ा अपने को, है ना। ये वाला लॉ तो समझता है, P of B is 1 minus P of B complement and P of A is 1 minus P of A complement. ये वाले का आपको टोटल पूछा है तो उसको पॉजिटिव साइड में लेकर जाओ, 2 minus one point one point nine. This is good, ठीक है। कभी कभार करते करते समझ में आता है कि वो मेथड उतना अच्छा नहीं है, ये अच्छा है। अब वो Exam में समझ में उसे अच्छा प्रैक्टिस में समझ में आ जाए। बोलो, दोनों से आंसर तो आ रहा है, डायग्राम से भी आंसर आ रहा है, आंसर तो आएगा ही ना, Data वो है तो। चलिए आगे बढ़े, फिर लिख रहे ये वाला लिख लो, हो गया लिख के, इसका आंसर हो गया option C. Then probability that leap year has 53 Wednesdays. अपन ने सैटरडेज का याद करके रखे थे, है ना, तो उसी की जगह वेडनेसडे आ गया। देखो बेटा वापस बताता हूँ, लीप ईयर में कितने डेज होते हैं? 366 डेज होते हैं। कितने डेज? 366। अब 364 डेज में 52 वीक्स कंप्लीट हो जाती हैं, 52 इंटू 7, तो मतलब 52 डेज तो हर डे रहेगा, 52 टाइम एटलीस्ट रहेगा। अब और 2 दिन है, 364 के बाद और 2 दिन है। It can be Monday Tuesday और ट्यूसडे वेडनेसडे और Wednesday Thursday and so on. तब उसमें, आ, मतलब जो 365th number का डे है वो क्या आएगा उस पर सब कुछ डिपेंड करता है, है ना, कि वो, वो वाला डे दो बार आ रहा है कि एक बार आ रहा है। तो वेडनेसडे दो तरीके से आ सकता है, है ना, अगर ट्यूसडे वेडनेसडे रहा या अगर वेडनेसडे थर्सडे रहा। सर मंडे वेडनेसडे नहीं हो सकता क्या? नहीं हो सकता ना, क्योंकि मंडे के बाद अगला दिन ट्यूसडे ही ले लेगा, वेडनेसडे आएगा अगले साल का पहला दिन। तो Wednesday Thursday and Tuesday Wednesday, ये दो। लेकिन ट्यूसडे या वेडनेसडे के अलावा 365th number का डे और कोई पांच में से आया तो फिर वेडनेसडे नहीं आएगा 53rd time. तो the answer should be 2/7। Test series में दिया था क्या मैंने नॉन लीप ईयर वाला? हाँ 52 दिया था, हाँ मैंने दिया था 52 वेडनेसडे ऐसा या जो भी डे हो, तो उसका आंसर था 5/7, है ना, वो भी लर्न हो गया है। अब Exam में लीप ईयर आएगा ही नहीं, रेगुलर ईयर आएगा, तब याद काम नहीं आएगा ना। हम्म। A coin is tossed 6 times, then the probability of obtaining heads and tails alternatively. 6 times toss किया है, वही अपन ने पहले किया था 5 टाइम्स वाला, तो 1/2 raise to 6 plus 1/2 raise to 6, क्योंकि H T H T H T और T H T H T H, तो ये हो जाता है 1/64 प्लस 1/64, तो ये हो जाता है 2/64, बोले तो 1/32। समझा क्या?
Then अभी टारगेट वाला question, what is the probability that the target would be hit if they both try? Ram is known to hit a target in 2 out of 3 shot, तो Probability ऑफ राम कितना हो गया? 2/3। Probability ऑफ श्याम हो गया 5/11। Probability that target would be hit if they both try, so मतलब भाई एक ना एक जन तो हिट करेगा, तो वो होता है Probability of Ram union S, दोनों में से एक ना एक जन तो करेगा, दोनों करेंगे के चांसेस में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, लेकिन दोनों में से एक ना एक जन तो करेगा, तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग? देखो दो तरीके हैं इसके, ये एक तरीका है रेगुलर तरीका, दूसरा तरीका फास्ट लगेगा आपको, मे बी उससे करना। Probability of Ram plus probability of Shyam minus probability of both Ram intersection Shyam, तो Ram 2/3, Shyam 5/11, probability of both क्या हो जाएगा? 2/3 इंटू 5/11। इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा। ये एक तरीका है, but I don't think this is the fastest way. ये इससे बता दो लेकिन कितना आ रहा है, एक मिनट ना, कुछ इंटरनेट का इशू दिख रहा है। बोलो कितना आ रहा है? 33 आ रहा है denominator, 5 out of 11, 2 out of 3, तो कितना आ रहा है? 33, 22 प्लस, एक मिनट ना, इंटरनेट इशू हो गया। हाँ बेटा आ गया क्या आंसर? आ गया 9/11। ये एक तरीका है। दूसरा तरीका क्या है? 1 minus probability that the target, दोनों, दोनों हिट नहीं करेंगे, so 1 minus R complement intersection S complement, directly answer आ जाएगा। 1 माइनस 1/3 इंटू 6/11, इससे भी आंसर आ जाएगा। 1 माइनस ये कितना हो जाएगा? 2/11, मतलब 9/11। ओके, then hello Sachin sir, तो दूसरा लगा दो ना। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन अपन कंटिन्यू करते हैं, दूसरा नेट लगा दो।
A bag contains 4 white, 2 black, 3 yellow and 3 red balls. Probability of getting a white or a red ball, बहुत ही सिंपल है, white या रेड मिलना चाहिए, सेवन बाय ट्वेल्व। व्हाइट भी चलता है, रेड भी चलता है, एक ही बॉल निकाल रहे हैं। टोटल व्हाइट और रेड मिला के कितने हैं? 7 है। टोटल बॉल कितने हैं? 12 है। इससे आसान क्या देंगे आपको फाउंडेशन लेवल पे, है ना? Please don't expect easier one. ये, ये बंद हुआ होगा तो दूसरा लगा दो ना, एयरटेल है ना। When the two dice are thrown simultaneously, probability of getting at least one five, कम से कम एक डाइस पे 5 चाहिए, ऐसा बोल रहे हैं वो। तो कितने तरीके हैं? 12 नहीं, 11। कैसे? देखो 5 के साथ में 5 1, 5 2, 5 3, 5 4, 5 5, 5 6, 6 तरीके। और दूसरे डाइस पे 5 आ जाए, उसके भी 6 तरीके, 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5। ये डबल काउंट हो रहा है तो इसको हटा दो, बचे कितने? 11। 11 by 36 will be the answer. या इसको कैसे निकाल सकते हैं? 1 minus both are not 5, पहला नंबर भी 5 नहीं और दूसरा नंबर भी 5 नहीं, इससे भी सेम आंसर आएगा। क्या हो गया बेटा, सोते नहीं क्या रात को? इतनी बड़ी बड़ी उबासी मारते हो, हाँ आवाज के साथ में <laughs> अलग ही चलता है इसका तो। हाँ रात को सोया करो, दिन में पढ़ा करो। रात में भी, रात में भी पढ़ते नहीं, दिन में भी पढ़ते नहीं। आगे दिख रहा है ना? हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हो गया ना, ज्वाइन हो गया। कीबोर्ड दे दो ऊपर। ऑनलाइन में आ गया बेटा, वापस कनेक्शन आ गया ऑनलाइन में? हाँ प्लीज कंफर्म, थम्स अप कर दो। यस ओके, सॉरी आपके एक दो क्वेश्चन मिस हुए, आप उसको बाद में देख लेना। देन क्वेश्चन नंबर 19, तो ये वाले क्वेश्चन समझ रहे हैं? Probability of at least one is equal to 1 minus 1 minus probability of none. ठीक है, ये वाला प्रॉपर्टी समझ रही ना आपको? Two events A and B are such that they do not occur simultaneously, उसको क्या बोलते हैं? Mutually exclusive. Probability of having at least 1 6 from 3 throws of a perfect die, at least 1 6, 1 minus none, तो आंसर इज ऑप्शन डी।
है ना, ना पहला नंबर 6, ना दूसरा 6, ना तीसरा 6। Probability of winning a game is two by three. What is the probability of winning more than half of games in 4 games? 4 में आधे से ज्यादा जीतना है, मतलब कितने जीतना है, 3 जीतना है या तो फिर 4 जीतना है। तो इसको अपन बाइनोमियल से भी कर सकते हैं और इसको अपन इससे भी कर सकते हैं। 4 में से 3 गेम या 4 गेम जीतना है, तो 4 में से 3 गेम जीतना है तो टू बाय थ्री। देखो 3 गेम कैसे जीतेंगे अपन, विन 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 लूज। अब ये कितने तरीकों से हो सकता है, 4 तरीके से। We can lose either the first, second, third और फोर्थ गेम, एंड और एक ये सब में ऐड कर देंगे अपन विन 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 विन, चारों गेम भी जीत सकते हैं। तो बाइनोमियल लगाए बगैर भी काम होता है वैसे तो। अब बताइए विन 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 लूज क्या होता है, two by three, two by three into two by three into two by three into one by three into four, क्योंकि ये 4 तरीकों से हो सकता है ना। Either you can lose the last game और द थर्ड गेम और द सेकंड गेम और द फर्स्ट गेम, समझ रहे क्या? ये एक वैल्यू आएगी। और विन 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 तो two by three raise to four, चारों गेम ही जीत रहे हैं, तो ये एक वैल्यू आएगी, उस सबका टोटल कर देने का है 81 ना, तो eight into four thirty two, thirty two by eighty one and इधर सिक्सटीन बाय एटी वन, टोटल हो जाएगा फोर्टी एट बाय एटी वन, बोले तो sixteen by twenty seven, forty eight by eighty one. ये वाला समझा क्या आप लोगों को? अगर आपको ऐसा इसमें मजा नहीं आ रहा तो वैसे करो, बाइनोमियल से करो, विनिंग 3 और 4 गेम्स, तो four C three into P raise to three into Q raise to one plus four C four P raise to four into Q raise to zero, वही किया है हमने, बस लिखा नहीं है। Okay, if 4 letters are put randomly among 4 envelopes, find the probability that all are not put in the correct envelopes. मतलब वो एनवेलप, वो लेटर को उसके एनवेलप में नहीं डाला, बाकी 3 में से कहीं डाल दिया। तो गलत सही करने का तो एक ही तरीका है, गलत करने के तो अनेक तरीके हैं। देखो अब यहां पर इंटरप्रिटेशन आ जाता है, all are not put in the correct envelope, मतलब ऐसा भी हो सकता है ना कि 2 करेक्ट में और 2 गलत गलत में चले गए, लेकिन हम उसको नहीं, ऑल are in the wrong ऐसा मानेंगे, all are in the wrong. 23 by 24 कब होगा? जब एटलीस्ट एक गलती है, सभी में गलती है ऐसा मानना है अपने को, सभी में गलती है। All are not put in the correct envelopes, मतलब all are put in the wrong envelope. मतलब देखिए आपके पास में 4, आपके पास में क्या है, letters, letter A B C D, ठीक है, letter A B C D गलत एनवेलप में चला जाएगा, कितना लेने के देने पड़ जाएंगे, नहीं क्या? आप करेक्टली ए जाना चाहिए था 1 में, बी जाना चाहिए था 2 में, एनवेलप नंबर 2 4, ऐसा ये लेटर्स हैं और ये करेक्ट उसका एनवेलप नंबर है।
In how many total ways can you arrange 4 letter in 4 envelopes? 4 factorial ways. ये समझता है? मैथ्स में है, सीटिंग पोजीशन जैसा है, 4 पोजीशन है, 4 लोग हैं, तो इन 4 फैक्टोरियल वेज टोटल वेज तो उतना है। अब उसमें से एकदम करेक्ट वे तो एक ही है, लेकिन देयरफॉर एटलीस्ट 1 गलती हो गई, ऐसे 23 वेज हैं। तो yes, that is an assumption, that is an interpretation जो गलत नहीं है ऑल टुगेदर, क्योंकि उन्होंने क्या बोला, all are not put in the correct, मतलब कुछ करेक्ट में होंगे, कुछ करेक्ट में नहीं होंगे, ऑल तो करेक्ट में नहीं है ना। सो 23/24 उस हिसाब से सही है। लेकिन दूसरा एंगल से सोचो कि सभी गलत में है, सभी एनवलप गलत लेटर, सभी लेटर गलत एनवलप में गए हैं, तो मतलब envelope number, letter number A 1 में नहीं जा सकता, तो कहां जाएगा, समझो 2 में गया, सीक्वेंस में चलो, अगर ये 2 में गया, अब envelope number, letter number B 2 तो ऑक्यूपाई हो चुका है वैसे भी, ये समझो 1 में गया, ओके स्टार्टिंग से देखो, इसके लिए 3 बचे थे ना ऑप्शन, 1 3 4, अब ये 3 और 4 में चला गया तो इतना तो करेक्ट हो जाएगा, तो 3 4 नहीं लेंगे अपन, कौन सा लेंगे, 4 3, this is 1 way, 2 1 4 3, सब कुछ गलत हो गया ना। Then अगर पहला वाला 2 में गया तो हो सकता है बी वाला, अब बी वाला 1 में गया तो यही केस बचता है जो हमारे लिए वैलिड केस नहीं है, तो 2 1 वाले केसेस खत्म हो गए। अब 2 3 वाले केसेस बताओ, 2 गया 3 गया, अब ये क्या 1 4 नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता 1 4? क्योंकि डी तो 4 में जा रहा है, तो क्या हो सकता है 4 1, 2 3 4 1 हो सकता है, समझ रहे हो। Then ये 2 में गया, ये 4 में गया, ऐसा तो हो सकता है। ये 3 1 नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि सी 3 में चला जाएगा, तो ये क्या हो सकता है 1 3, ऐसा। 2 4 के साथ में और कुछ नहीं हो सकता है, that's it. अब मान लो पहला ही लेटर 2 में नहीं गया, 1 में तो जा नहीं सकता, 3 में गया, 2 के साथ ऐसे 3 सिचुएशन, तो 3 के साथ भी 3 सिचुएशन आएगी, वैसे ही 4 के साथ 3 आएगी, टोटल 3 प्लस 3 प्लस 3 9 आएंगे। ऐसे ही समझ गया तो 9/24 कर देने का है ना, और अगर नहीं तो टाइम है और जम रहा है तो लिख देने का। तो पहला वाला 3 में गया, दूसरा वाला 2 में नहीं जा सकता, 1 में गया, तीसरा वाला 4 में गया, नहीं तीसरे वाले में 2 में भी तो जा सकता है, नहीं जा सकता क्योंकि 2 और 4 हो जाएगा, तो ये क्या है बच्चा 4 2, 3 1 के साथ 4 2 ही पॉसिबल है। अब 3 2 हो सकता है क्या? नहीं। 3 3 नहीं, ऑब्वियसली नहीं। 3 4, 3 4, दूसरा वाला 4 में गया, तो 1 2, 1 2 पॉसिबल है एंड 3 4 2 1 पॉसिबल है। ये इसके तीन केसेस हो गए। देन पहला वाला लेटर फोर्थ एनवलप में गया, फोर्थ में गया, तो दूसरा वाला 2 में नहीं जा सकता, 1 में गया। अब इसके बाद नंबर कौन से बचे, 3 और 2, 3 2 नहीं हो सकता, 2 3, फिर फोर्थ में गया, 4 1 के बाद और कुछ पॉसिबल नहीं है। फिर अब 4 2 पॉसिबल ही नहीं है, 4 3, 4 3 1 2, 4 3 2 1, that's it. These are the total cases where all envelopes are put in the wrong, all letters are put in the wrong envelopes. देखो ये केस में कोई भी एनवेलप अपने, कोई भी एनवेलप में अपना खुद का लेटर नहीं आया है ना, सब में कोई दूसरा ही लेटर आ गया। So these are how many cases total? 9 cases out of 4 factorial, that is 24. So the answer will be what? 9 by 24. ऐसा एक आध ही आएगा अगर थोड़ा सा complicated, which you may not have studied or done practiced earlier. ऐसा नहीं कि आपको आएगा नहीं, I am not challenging your intellect, आ जाएगा, but it will take up time. तो तब ईगो में मत आ जाना, है ना। दो जगह ईगो काम नहीं आता है, तीन जगह एक्चुअली। एक तो रोड पे काम में नहीं आता है, रोड पे अपन ईगो में ओवरटेक करने जाएँगे, दूसरे को दिखाएँगे तू फास्ट चल रहा है बताता हूँ तेरे को, तो अपना ही एक्सीडेंट हो सकता है, नुकसान अपना है। दूसरा Exam में काम नहीं आता है, वहाँ पर ICAI को कुछ नहीं पड़ी है आपकी ईगो की, है ना, ईगो लेवल हो जाता है। और तीसरा रिलेशनशिप में ईगो काम नहीं आता है ना, ये आप लोग समझ सकते हो, है ना। ईगो, ईगो जब बढ़ जा, बढ़ने लग जाएगा तो रिलेशनशिप टूटने लग जाएगी। देन गर्व रखो, घमंड मत रखो, है ना। आपको आता है लेकिन समय रहेगा तो कर लेंगे, नहीं रहेगा तो छोड़ देंगे। क्या हो जाता है, 2 4 5 मार्क का छोड़ के आ रहे हैं, कुछ नहीं होता है। हाँ बेटा, Probability of A given B पूछा है। ए गिवन बी का फॉर्मूला क्या होता है? Probability of A intersection B upon probability of B. दोनों वैल्यूज दिए, 1/4 upon 1/3, answer will be 3/4। ये समझता है कंडीशनल Probability का फॉर्मूला था। Then A and B are two mutually exclusive events such that A union B दिया है, ए दिया है, बी पूछा है, बहुत ही आसान। A union B will be equal to P of A plus P of B, that's it. क्योंकि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो इसके बाद का जो पार्ट रहता है ए इंटरसेक्शन बी वो क्या होता है, जीरो होता है। देयरफॉर पी ऑफ बी क्या हो जाएगा, two by three minus two by five, कर लो 15, 10 माइनस 6, 10 माइनस Six, four by fifteen, option A आया कि नहीं? P of B is four by fifteen. Then <clears throat> a brother and a sister have applied for two vacancies in the same post. The probability that brother will get selected is 1 by 7 and that of sister is 1 by 5. Probability that both will get selected, दो वैकेंसीज हैं, मतलब दोनों सिलेक्ट हो सकते हैं, तो दोनों सिलेक्ट होने के चांसेस क्या है? 1 by 7 into 1 by 5. We are assuming कि इंडिपेंडेंट है। रियल लाइफ में ये परफेक्टली इंडिपेंडेंट नहीं है, क्योंकि अगर ब्रदर सिलेक्ट हो गया तो सिस्टर के लिए एक ही वैकेंसी बची ना, तो उसकी Probability तो चेंज हो गई एक्चुअल में। लेकिन हम लोग मान रहे हैं कि चलो ठीक है, दो वैकेंसी है तो दोनों का इंडिपेंडेंट सिलेक्शन चल रहा है। So 1 by 7 into 1 by 5, 1 by 35, option A, that is the answer. Probability that, uh, only one will get selected, only one में क्या होता है? ब्रदर सिलेक्ट हुआ, सिस्टर सिलेक्ट नहीं हुई, ब्रदर सिलेक्ट नहीं हुआ, सिस्टर सिलेक्ट हुई, ओनली वन इसको बोलते हैं। तो इसको कैसे करेंगे अपन? 1 by 7 into 4 by 5, और ब्रदर सिलेक्ट नहीं हुआ बोले तो 6 बाय 7, सिस्टर सिलेक्ट हुई क्या? यस, तो ये हो जाएगा 4 by 35 plus 6 by 35, आ रहा है? ओनली वन का 10 by 35। And Probability of both का क्या होगा? Both not get selected, none of them. So 6 by 7 into 4 by 5, ये भी मैच हो रहा है 24 बाय 35। जमा ना, आंसर तो पहले ही समझ गया था। देन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिमांड दिया है, Probability का टोटल कभी भी 1 होना चाहिए, बाद में Mean निकालना तो कोई बड़ी बात नहीं है। Mean in such cases is equal to summation of x into P of x upon summation of P of x होता है एक्चुअली, लेकिन ये तो 1 ईच होता है, डिनोमिनेटर का टोटल 1 ईच होता है ना, तो summation of x into P of x कर लो फटाफट। 5 into point zero five M plus 6 into point one M plus 7 into point three M plus, कितना आ रहा है? ऑप्शन ए। सब लोग कर लो फास्ट, आपका हाथ बैठा रहना चाहिए कैलकुलेटर पे। आ रहे हैं? Then two coins are tossed simultaneously, probability of getting exactly one head, बहुत इजी है, H T T H, exactly one, दो ही केसेस हैं, तो आंसर इज 2 बाय 4, बोले तो 1 बाय 2। एटलीस्ट वन हेड बोलते तो उसमें एच एच भी आता था, याद है कि नहीं? टू कॉइन के चार केसेस रहते हैं।
Probability of a cricket team winning a match at Kanpur is two by five, losing a match at Delhi is one by seven. आ जाएगा, आपके पास तो है ही नोट्स, 28 नंबर देखते रहो। Probability of the team winning at least one match, तो 1 minus probability of losing both matches, मतलब कानपुर में हार रहे एंड दिल्ली में भी हार रहे। तो देखो मैंने थोड़ा सा चेंज किया, टू बाय फाइव का मैंने क्या लिया, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट लिया, क्योंकि कानपुर में जीत की संभावना टू बाय फाइव थी, तो हार की कितनी थी, थ्री बाय फाइव, और दिल्ली में हारने की वन बाय सेवन थी, तो one minus three by thirty five कितना होता है, one minus three by thirty five, thirteen by thirty two by thirty five, correct, option B. Then expected value पूछा है again, very easy, you should be able to do it quickly. Summation of x into P of x, बोलो बेटा, minus twenty into three by twenty कितना हो गया, minus three, minus ten into one by five minus two, plus thirty into one by two fifteen, seventy five into one by ten seven point five, eighty by twenty four, कितना आ गया, 21.5। ये सबका नॉर्मल टोटल करने का है अपने को, option B. Then P of A and B दिया है, ए एंड बी मतलब क्या होता है, A intersection B. A given B बहुत सिंपल है, P of A intersection B upon P of B, point two five upon point three five, point seven one four. Option A and B are always going to be wrong because probability can it be greater than 1? No. See, expected value can be greater than 1, expected value can even be 0 or negative, but probability cannot be, uh, anywhere beyond less than 0 or beyond 1. Next, in a game, cards are thoroughly shuffled and distributed equally among the 4 players. Probability मतलब हर प्लेयर को कितने कार्ड्स मिल रहे हैं? 52 कार्ड्स चार प्लेयर को बांटे तो हर को 13 मिल रहे हैं। Probability that a specific player gets all the 4 kings, selection वाला केस हो गया, मतलब वो चार में से चारों उसको मिल गए। टोटल डिनोमिनेटर तो 52 सी 13 हो गया। अब उसको किंग चारों मिल गए और बाकी के 48 कार्ड में से कोई भी 9 मिल गए, ऐसा समझ रहे? तो ऑप्शन बी, किंग तो चारों मिल गए और बाकी के 48 में से कोई भी 9 मिले। Then A probability, a bag contains 4 red and 5 black balls. Another bag contains 5 red and 3 black balls. If one ball is drawn from each bag, probability that one red and one black. ऐसा नहीं बोला है first red and second black, red black black red, दोनों चलेगा। तो लिख लो फटाफट, red black, is it independent? Yes. तो रेड के चांसेस क्या है? फोर बाय नाइन, और उसी समय दूसरी बैग में ब्लैक के चांसेस है थ्री बाय एट। ये एक वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व बाय सेवेंटी टू। Then पहले इसमें ब्लैक फाइव बाय नाइन एंड दूसरे इसमें रेड फाइव बाय एट, बोले तो ट्वेंटी फाइव बाय सेवेंटी टू, दोनों का टोटल थर्टी सेवन बाय सेवेंटी टू। जमा क्या? So they will take care. सभी क्वेश्चन बहुत बड़े नहीं रहेंगे, कुछ कुछ रहेंगे जो बहुत टाइम खा जाएँगे, मोस्टली क्वेश्चन फास्ट कर पाओगे आप। Probability of A given B complement पूछा। अब ए गिवन बी कॉम्प्लीमेंट के लिए ये अच्छा क्वेश्चन है, दो तीन फॉर्मूले रिवाइज हो जाएँगे इसमें। अपने अपने को क्या लगता है, देखिए probability of A given that B has not happened is probability of A intersection B complement upon probability of B complement. देखो B complement तो अवेलेबल है टू बाय फाइव, लेकिन A intersection B complement लगेगा। What does it mean? It means only A. A intersection B का मीनिंग क्या है? A हो रहा है, B नहीं हो रहा है। तो वो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं हम? Probability of A minus probability of both. A में से कॉमन वाला स्पेस हटा दो। अब बोथ वाला कैसे निकालेंगे हम? यूनिवर्सल फॉर्मूले से। So probability of A intersection B is equal to P of A plus P of B minus P of A union B. इसमें डाल दो बेटा values, two by three plus three by five minus five by six, तो कितना हो जाएगा? थर्टी। कॉमन डिनोमिनेटर लो बेटा, टेन प्लस फाइव इंटू ये कितना होता है सिक्स, एटीन माइनस ट्वेंटी फाइव। इसको मैंने क्या किया, टेन से मल्टीप्लाई किया, ये ट्वेंटी हो जाएगा ना, ट्वेंटी प्लस एटीन माइनस ट्वेंटी फाइव आ रहा है क्या, अपॉन थर्टी, तो ये हो गया thirteen by thirty. Probability of A intersection भी आ गया थर्टीन बाय थर्टी। किसी को नहीं मजा आता है फ्रैक्शन में तो you can convert into decimals and get done with it. Thirteen by thirty. अब probability of ओनली ए पूछ रहे हैं, तो that is equal to probability of A minus probability of both A intersection B. दोनों अवेलेबल हैं, two by three minus thirteen by thirty, so twenty by thirty minus this, ये कितना हो गया सेवन बाय थर्टी। अब आंसर रेडी है। न्यूमरेटर की वैल्यू आपने निकाल लिया है सेवन बाय थर्टी, डिनोमिनेटर की वैल्यू बी कॉम्प्लीमेंट कितना हो जाएगा टू बाय फाइव। इसको सॉल्व कर लो, seven by thirty into five by two, आ गया क्या, फाइव सिक्स हो जाएगा, seven by twelve, this is the answer. So ये क्वेश्चन अच्छा इसलिए था क्योंकि दो फॉर्मूले इसमें रिवाइज हो गए, एक तो यूनिवर्सल था और एक ये था ओनली ए। ओनली ए कैसे निकालते हैं, probability of A minus both. आप डायग्राम इमेजिन कर सकते हो, ओनली ए मतलब only that part of A जहां बी नहीं हो रहा है, तो ए इंटरसेक्शन भी हटा देंगे। समझा क्या? 33 का आंसर है option A. Then if two unbiased dice are rolled, probability of getting points neither 3 nor 6, ना 3 ना 6, मतलब कि 3 और 6 वाले केसेस को हटा दो 36 में से। 3 कितने तरीकों से आ सकता है? सिर्फ दो तरीके से, 1 2 2 1। और 6 कितने तरीके से आ सकता है? 5 तरीके से। पहले डाइस में 1 2 3 4 5 में से कुछ भी आ जाए तो टोटल 6 बन सकता है ना। तो ये 7 केसेस हटा दो 36 में से, कितने बचे? 29। 29 upon 36, this should be the answer, 0.80 है ना। भले एग्जैक्ट नहीं होगा लेकिन दो डिजिट्स तक कितना करेक्ट है। Two dice are tossed, probability that the total is divisible by 3 और 4, दो डाइस हैं। तो अब आप देखो कि टोटल, टोटल ज्यादा से ज्यादा कितना जाएगा, 12 जाएगा। 3 के मल्टीपल क्या क्या है या 4 के क्या क्या है। सो 3 में आ जाएंगे 3 6 9 12 और 4 में आ जाएगा 4 8। 12 को दोबारा काउंट नहीं करना चाहिए, एक बार गिन ही लिया है, है ना। सो 3 कितने तरीके से हो सकता है, 2, ये 5, ये 4, ये 1। आपको ये समझना है फटाफट कि कौन सा टोटल कितने तरीकों से आ सकता है। You will not have all the time in the world to write all the 36 cases and do the totalling and then check, है ना। अगर यही क्वेश्चन 8 मार्क का रहता था, डिस्क्रिप्टिव Exam रहती थी पहले, रहती थी बहुत पहले, तो फिर कर सकते थे। अभी तो फास्ट कम काम करना है। 4 कितने तरीके से, 3 तरीके से। 8 कितने तरीके से, 5 तरीके से, है ना, क्योंकि 1 नहीं आया, 1 आया तो नहीं, बाकी 2 3 4 5 6। इसका टोटल लगा लो बेटा, 7 11 12, 12 प्लस 8 20, 20 बाय 36। 12 को दो बार नहीं लिया है ना, ऐसे।
Then A intersection B पूछा है, यूनिवर्सल फॉर्मूला, यूनिवर्सल फॉर्मूला कर लो फटाफट solve. One by two plus one by three minus two by three, आ गया आंसर वन बाय सिक्स। अगला वाला क्वेश्चन पूछना ही नहीं चाहिए आपके जैसों को, आपकी तौहीन है, आपकी इज्जत। कैसा रे, आ गया answer. Next red ball five by eleven for two events A, for two events A B. अच्छा मैम ए क्या होता है? Let P of A, P of B, P of A intersection, then A and B are. देखो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है क्या? नहीं है। इंडिपेंडेंट है क्या? इंडिपेंडेंस की टेस्ट होती है। P of A into P of B करो बेटा, two by three into three by eight, it is equal to two by eight, that means one by four. उनका जो प्रोडक्ट है it is equal to their intersection, means they are independent but not mutually exclusive. Now any two events can be either independent और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और नन, मतलब कि दोनों एक साथ नहीं हो सकता है, क्योंकि इंडिपेंडेंट है तो ए इंटरसेक्शन बी की कुछ तो वैल्यू रहेगी, और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू जीरो रहेगी। Okay, then B given A, A and B are two events, B given A पूछा है, वेरी इजी। बताइए बेटा, अब इसमें क्या लिखोगे? One by twelve upon two by three, one by twelve into that, आ गया क्या आंसर? हाँ बेटा, one by twelve into three by two, one by eight. तो मतलब ऐसा नहीं कि Probability के सभी क्वेश्चन बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, कभी कभार अपने दिमाग में वो नोशन बन जाता है कि यार Probability तो बहुत टफ है, कुछ कुछ तो हो जाते हैं बेसिक formulae के ऊपर से। For any two event A and B, बताइए, अपन ने ये ओनली ए वाला फॉर्मूला देखा था, P of A minus B, option B, P of A minus P of both. हाँ, two fair dice are thrown, probability of getting a sum which is a multiple of three, only three. अपन ने तो थ्री और फोर का करके रखा है, तो कितना हो जाएगा? ये ओनली थ्री के ये केसेस थे, two five four one, twelve by thirty six, option D. Getting at least one tail, two coins में एटलीस्ट वन टेल, Three by four, at least one tail, T T, T H, H T, three by four. समझे कि नहीं? A speaks 75% truth, B speaks 80% truth. In what percentage both of them are likely to contradict with each other in narrating the same question? मतलब A सच बोल रहा है और B झूठ बोल रहा है, या तो फिर A झूठ बोल रहा है, B सच बोल रहा है, तभी तो कॉन्ट्राडिक्शन होगा ना। तो बताइए, बताइए A सच बोलने के चांसेस कितने हैं? 0.75, एंड B के झूठ बोलने के चांसेस है 0.2, and these are independent events. A जो बोल रहा है उससे B का Probability चेंज नहीं हो रहा है, तो दिस इंटू दिस कितना हो गया? 0.75 into 0.2, 0.15, and A झूठ बोल रहा है 0.25, B सच बोल रहा है 0.8, ये हो जाता है 0.2, इसका टोटल 0.35। समझे ना? Then a biased coin is such that probability of getting a head is thrice the probability of getting a tail. ये पहले तो अपने को समझना चाहिए कि हेड्स के चांसेस टेल्स के चांसेस के 3 टाइम्स हैं। P of H is thrice the probability of getting a tail. Equation समझा क्या? If the coin is tossed 4 times, what is the probability of getting heads all the time? तो हेड्स के नॉर्मल चांसेस कितने हो गए? इसका मतलब हेड्स के नॉर्मल चांसेस, हेड्स के चांसेस अगर 3 टाइम्स हैं तो हेड्स 3 बार आएगा तो टेल्स एक बार आएगा, तो what will be P of H? 3 by 4। Understanding this? अब चारों बार हेड्स चाहिए ऑल द टाइम्स, तो आंसर क्या हो जाएगा? Probability of getting heads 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 3 by 4 raise to 4, 81 by 256। 4 raise to 4 256 होता है ना, बराबर 16 64 256। Probability में अभी, अभी तक 44 क्वेश्चन हुए, 56 हैं, तो इसमें से हो सकता है 2 या 3 4 में आपको दिक्कत गई होगी, लेकिन अगर 44 में से 34 में दिक्कत गई है तो फिर सही में दिक्कत है। देन 16 फोन से 10 of them are Android, 6 of them are Apple. Then the probability of 4 randomly selected phone to include 2 Android and 2 Apple. Selections. Total way in which you can do it is, आप कितने में से 4 ले रहे हो? 16 C4। अब एंड्रॉइड के 10 में से 2 चाहिए एंड एप्पल के 6 में से 2 चाहिए, ऐसे ही है ना? बस इसको सॉल्व करना है। 10 C2 into 6 C2 upon 16 C4।
बोलिए जी। टेन सी टू कितना होता है? Forty five. Six C two होता है six into fifteen, fifteen. Sixteen C four कितना होता है? Sixteen into fifteen into fourteen into thirteen upon twenty four आ गया कितना? One eight to zero. तो इसका आंसर आ जाएगा पॉइंट थ्री सेवन। सिलेक्शन वाला क्वेश्चन था, सिलेक्शंस का मैथ्स में भी कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन में देखे होंगे ऐसा। If there are 48 marble with number 1 to 48, probability of selecting a marble having the number divisible by 4. तो 4 से डिविजिबल कौन से कौन से? डायरेक्टली करो 48 बाय 4 कितने नंबर रहेंगे? 12। अगर ये 12 पॉइंट समथिंग आता था तो भी 12 लेते थे। 48 में से 12 नंबर है जो 4 से डिविजिबल है, तो answer will be 1 by 4। Very simple. अगर ये डिविजिबल बाय 5 पूछते तो क्या करते थे आप? 48 बाय 5 करते थे, ठीक है, और you, you would ignore the decimal part. Then in a class 60% of the students study mathematics. Okay, 60.6 probability of science, अच्छा मैथमेटिक्स एंड साइंस लिखा है, sorry. Okay, 90% of the students, 60% study mathematics and science, बराबर 90% of the students study science. What is the probability of a student studying mathematics given that he is already studying science? तो M given S ये पूछा है, तो M intersection S upon probability of S, 2 by 3, option B. समझ रहे क्या वाला? मैथमेटिक्स एंड साइंस वाले इतने और ओनली साइंस वाले, अ, नहीं, ओनली साइंस नहीं, साइंस वाले इतने। तो आउट ऑफ साइंस वाले 90% में से 60% मैथ्स भी पढ़ते हैं, तो 2 बाय 3। देन अगेन मैच वाला क्वेश्चन आ गया, probability of the team winning at least one match, 1 minus probability of losing both matches. पहला मैच हारने के चांस कितने? 3 बाय 5। दूसरा मैच हारने के चांस है 1 by 7। This should give you the answer 32 by 35। समझा ना? वैल्यू ऑफ के पूछा है, इसका टोटल 1 कर देने का बस, बाकी एक्स की वैल्यू से कुछ करना नहीं है। इसका टोटल लगा लो, 20, 20 प्लस 13, 33 आ गया, 33 प्लस 12 45। तो 45 k is equal to 1, so k is equal to 1 by 45। इससे इजी क्या रहेगा?
इजी है ना ये? ये सब ICAI के लेवल के क्वेश्चन है। ऐसा नहीं कि आपके वन डे Revision के लिए मैंने इजी क्वेश्चन सिलेक्ट किया, जो पास्ट कुछ एग्जाम्स के अवेलेबल थे अलग-अलग सोर्सेज से मैंने वो ही लाया है ICAI के। अब क्योंकि ICAI ऑफिशियली तो पब्लिश नहीं करता है, तो स्कैनर्स हो गई, देन अदर पब्लिकेशंस हो गए, तो हर जगह से ढूंढ करके चैप्टर वाइज अरेंज करके आपके लिए बनाया गया है। सो गुड है ना। And you will find that हाँ बुक में भी तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन ऐसे ही लेवल के थे, कुछ थे सी कैटेगरी के जो बहुत बड़े थे, बट वो बुक में वो लोग ही बोलते थे पाँच मार्क वाले हैं, तो वो लोग ऐसे क्वेश्चन से थोड़ी ना भर देंगे Statistics के पूरे चालीस क्वेश्चन। वैसे क्वेश्चन चालीस में से पाँच आठ रहेंगे ज्यादा से ज्यादा, बाकी तीस बत्तीस तो सॉल्वेबल रहेंगे एकदम फास्ट में। Okay, for any two independent events A and B, P of A दिया है, पी ऑफ बी दिया है, P of A intersection B दिया है, डिपेंडेंट है इसलिए इसका प्रोडक्ट मैच नहीं होगा, इसका प्रोडक्ट देखो मैच नहीं हो रहा है, है होना भी नहीं चाहिए। हो रहा है क्या गलती से? नहीं हो रहा है ना, थर्टी अपॉन नाइनटी नाइन हो रहा है गलती से मैच। फाइव इंटू सिक्स कितना होता है? थर्टी, ये क्या होता है? टेन बाय थर्टी थ्री, गलती से मैच भी हो रहा है, मतलब वो है इंडिपेंडेंट लेकिन उन्होंने जो वैल्यूज दी उस हिसाब से डिपेंडेंट। छोड़ो ना, अपने को क्या करना है, ए गिवन बी पूछ रहे हैं, ए गिवन बी के लिए क्या करना पड़ता है? A intersection B upon B, तो बोले तो ten by thirty three upon six by eleven, ten by thirty three into eleven by six, समझे क्या? ये थ्री, टेन बाय एटीन, या तो फिर इसको आप फर्दर सिंप्लीफाई करो, ten by eighteen, five by nine, option A should be the correct answer. B given A के लिए क्या करोगे? बी गिवन ए के लिए A intersection B upon five by nine, A जो गिवन में नीचे उसको नीचे रखते हैं अपन, इंटरसेक्शन को ऊपर रखते हैं, तो ये हो जाएगा ten by thirty three into nine by five, तो टू, और ये क्या हो जाएगा three into three, three into eleven, six by eleven, matching with the option A. Yes. Which of the pairs of event is mutually exclusive? ये तो पक्का Exam में आया था क्योंकि ये, अ, ये पेपर अवेलेबल है अपने पास में। बताइए कौन सी चीज साथ में नहीं हो सकती है? तेरह साल का बच्चा कॉलेज में पढ़ रहा है, यही नहीं हो सकता है। आगे बढ़ो, स्कूल में पढ़ रही प्लेबैक सिंगर हो सकती है, राजू एल्डर ब्रदर है, उसके फादर को एक से ज्यादा बच्चे हैं, सन से, हो सकता है, सन भी हो सकते हैं, डॉटर भी हो सकते हैं। उसके अलावा Banu studied BA English literature and she can read English novels, कमाल की बात है, हो सकता है क्या? हो गई, हो गई, इसकी तो Probability वन है, नहीं तो किस बात का लिटरेचर पढ़ी बोलना, इंग्लिश लिटरेचर बीए कर। Four unbiased coins are tossed simultaneously, expected number of heads, चार हेड्स की Probability क्या है? One by two, number of, uh, coins कितने हैं? फोर, चार में से नॉर्मली कितने एक्सपेक्ट करोगे? दो, फोर इंटू वन बाई टू सीधा, एन इंटू पी, मतलब बाइनोमियल का फॉर्मूला लगाया लेकिन लॉजिक एकदम प्लेन है। Then assume that probability for rain on a day is 0.4. Umbrella salesman can earn 400 per day in case of rain of that day and will lose 100 per day if there is no rain. ठीक है, आ, तो देखो बारिश हुई तो 400 मिलेगा, 400 मिलेगा 0.4 और 100 गवाएगा उसके चांस से 0.6। उसकी एक्सपेक्टेड अर्निंग ये रेडी है आपके सामने। कितना हो जाएगा, प्लस 160 और माइनस 60, इसका total 100। So he expects to earn 100 rupees on an average. On an average per day he earns 100 rupees. ये समझते हैं आपको? ऐसा एक बिजनेस वाला किए थे हमने, है ना, तीन बिजनेसेस थे, इवेल्युएट करना था। Then <clears throat> probability distribution is given below, Standard Deviation पूछा है। अब Standard Deviation Probability Distribution में अलग कुछ भी नहीं है, ये पी की जगह क्या है, एफ है, और बाद में आपका फॉर्मूला वही है, summation F x square upon summation F minus x bar square पूरे का स्क्वायर रूट। ये Standard Deviation का फॉर्मूला है। Summation F will be equal to 1, देख लो आप, ये इसका टोटल 1 ही होना चाहिए, है भी, तो ये 1 हो जाएगा। अब समेशन एफ एक्स स्क्वायर निकालना पड़ेगा अपने को, तो एफ एक्स निकाल लो, एफ एक्स स्क्वायर भी निकाल लो, दोनों लगेगा। समेशन एफ एक्स निकाला आपने, दोनों निकाल लो। एफ एक्स स्क्वायर फटाफट निकलता है ना, इसको एक बार लेने का, एक्स को दो बार लेने का। 15 पॉइंट ये बता रहे ना, समेशन एफ एक्स स्क्वायर और समेशन एफ एक्स, ये डायरेक्टली एक्सपेक्टेड वैल्यू 3.55, 1 into point one five plus 2 into point two five, ऐसे ही आ रहा है, तो बस डाल दो वैल्यूज को। समेशन एफ एक्स स्क्वायर उसकी जगह डाल देंगे अपन 15.45 minus x bar the whole square, x bar का होल स्क्वायर क्या होगा बेटा, एक्स बार क्या होगा, summation F x upon summation F, मतलब 3.55 ईच होगा, तो माइनस 3.55 का स्क्वायर। फाइनल आंसर बता सकते हो स्क्वायर रूट के बाद का 1.687, ऑप्शन सी। समझा क्या? See now at the end of all this अगर टाइम बचता है तो we will also take up your test series questions वाले डाउट है या और कुछ है तो साथ में। अगर टाइम नहीं बचता है तो आपका वन डे Revision 4 तारीख तक खत्म हो जाने दो, उसके बाद कोई भी दिन आप मुझसे टाइम ले लो और, अ, मैं आपको टाइम बता दूँगा, आप पर्सनली मिलने आ जाओ, अपन सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। लेकिन छोड़ना नहीं है, मतलब जो क्वेश्चन में डाउट है यू शुड आस्क, ओके, पूछोगे तो पता चल जाएगा।
Let us see how much time remains if at all. Then in a group of 20 males and 15 females, 12 males and 8 females are service holder. 20 में से 12 और 15 में से 8. Probability that a person selected at random is a service holder given that the selected person is a male. So simple. Male में से कितने लोग सर्विस होल्डर है? 12. तो answer is 12 by 20. That's it, 0.6. तो इसमें कोई भी फैंसी फॉर्मूला नहीं लगाना पड़ा अपने को, सीधा देखो ना, सैंपल स्पेस ही कम हो गई, उसमें से सर्विस होल्डर्स कितने हैं? 12 है, 12 बाय 20। वैसे फॉर्मूले से आता है ये, गिवन दैट मेल है तो, है ना, male intersection service holder upon probability of male, कैसा आएगा? 12 बाय 35 अपॉन 20 बाय 35 आएगा, 12 बाय 20 ले देके वही है। Last question here, for a probability distribution, probability is given by this x upon k, where x can take the value 1 to 9, value of k will be. तो बेसिकली वो लोग क्या कर रहे हैं, 1 की Probability क्या है बेटा, 1 की Probability है 1 बाय के, 2 की Probability है 2 बाय के, ऐसा up to 9 by k, and ये Probability का टोटल क्या होता है, 1 होता है Probability Distribution में। इसको सॉल्व करना है अपने को और k की वैल्यू निकालना है। तो डिनोमिनेटर k है, तो बताइए 1 से 9 का टोटल कितना होता है, 45। 45 by k is equal to 1, so the answer is k is equal to 45। And last के 5-6 क्वेश्चन तो पक्के पक्के Exam के ही पेपर से मैंने कॉपी किया है, सो एंड वैसे ही लेवल के उसके पहले भी थे। सो बोलो, चैप्टर बहुत ज्यादा डिफिकल्ट तो नहीं लग रहा है, डुएबल है? ओके, सो Exam में Probability से how many marks you can expect, ये देखो पहले पेज पे समरी दी है आपको, लगाओ 40 का 15%, अराउंड 6 मार्क Probability, 6 मार्क कोई कम बात नहीं होती है, है ना। So that's it.